हेलो स्टूडेंट्स, ये vue.js का चैप्टर फर्स्ट है। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़रा यहाँ गौर से देखिए, मैंने व्यू राइट किया, एंगुलर राइट किया और रिएक्ट, सबके लास्ट में डॉट जे एस लगा हुआ है। जे एस का मतलब हो गया जावास्क्रिप्ट। तो इस नाम के पहले अगर जे एस लगा हुआ है तो इसका मतलब ये हो गया इसे जावास्क्रिप्ट के शब्दों में बनाया गया होगा, यानी कि इसकी जो कोडिंग की गई होंगी वो जावास्क्रिप्ट के शब्दों में की गई होंगी। इसकी भी कोडिंग जावास्क्रिप्ट के शब्दों में की गई होंगी और इसकी भी कोडिंग जावास्क्रिप्ट के शब्दों में की गई होंगी। ओके, क्योंकि इसके नाम में क्या लगा हुआ एक्सटेंशन कोड डॉट जे एस, और जिसे हम जावास्क्रिप्ट के माध्यम से बनाते हैं उसे जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी कही जाती है। जैसे vue.js अगर जावास्क्रिप्ट के माध्यम से बना तो vue.js के बारे में कहेंगे कि vue.js जावास्क्रिप्ट का लाइब्रेरी है। वैसे ही एंगुलर अगर जावास्क्रिप्ट से बना तो कहेंगे एंगुलर जेएस जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है और रिएक्ट जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी इसलिए पढ़ते हैं जावास्क्रिप्ट का ताकि जावास्क्रिप्ट के कोड को हम और इजी वे में लिख सके। जो भी काम आप जावास्क्रिप्ट से करते हो वो सारा काम आप जावास्क्रिप्ट के लाइब्रेरी से कर पाओगे, लेकिन और इजी वे में। जैसे आप जावास्क्रिप्ट में करते थे उससे कोडिंग करने का तरीका और ज़्यादा इजी हो जाएगा और और ज़्यादा प्रोफेशनल हो जाएगा। इसीलिए हम जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरीज़ को पढ़ते हैं। अभी चैनल पे आपको vue.js की कंप्लीट एजुकेशन दी जाएंगी, ए टू जेड पूरा vue.js आप पढ़ोगे। इन केस अगर आपको एंगुलर जेएस और रिएक्ट जेएस की आवश्यकता है तो हमारी वेबसाइट पे विजिट करेंगे और software engineering कोर्स को चेक करेंगे। इस कोर्स में आपको वो सारी चीज़ें पढ़ाई जाती है जो एक छोटे से लेके बड़े डेवलपर्स की ज़रूरत की चीज़ें हैं। आप देख लो, जो लैंग्वेज जो टेक्नोलॉजी आप सोचोगे वो सारा इस कोर्स में अवेलेबल है। इनफैक्ट इसमें क्लाउड कंप्यूटिंग भी आपका अवेलेबल है। इसके बारे में अत्यधिक जानकारी के लिए या तो वेबसाइट पर विजिट कीजिए या हमारे सेल्स टीम को कॉल कीजिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे। सीखने की शुरुआत करते हैं। अगर आपको जावास्क्रिप्ट नहीं आता है तो vue.js आपको नहीं आएगा, ना एंगुलर जेएस आएगा और ना ही रिएक्ट जेएस आएगा। और जितनी अच्छी तरह से जावास्क्रिप्ट आपको आएगा उतनी अच्छी तरह से आप जावास्क्रिप्ट के लाइब्रेरी पे काम कर पाओगे, क्योंकि ये सब लाइब्रेरी अगर जावास्क्रिप्ट के माध्यम से बना तो इसका मतलब जावास्क्रिप्ट जितना ज़्यादा आएगा उतनी अच्छी तरह से काम आप जावास्क्रिप्ट के लाइब्रेरीज में कर पाओगे। ओके, क्या फ़ायदा होगा vue.js सीखने से, ज़रा इसको समझिए। जावास्क्रिप्ट के माध्यम से आप क्या करते हो, वेबसाइट के यूआई को कंट्रोल करते हो। जैसे यहाँ देखिए WAP Institute की वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद इस तरह से कंटेंट स्लाइड हुआ, फिर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो स्लाइड बैक होगा। तो यहाँ आप क्या कर रहे हो, यहाँ आप जावास्क्रिप्ट के माध्यम से यूआई को कंट्रोल कर रहे हो।
सेम उसी प्रकार से अगर आपको वेबसाइट के यूआई को कंट्रोल करना है तो आप जावा स्क्रिप्ट में भी कर सकते हो, vue.js में भी कर सकते हो। अंतर ये होगा कि जावा स्क्रिप्ट में उसी चीज़ को कोड करेंगे तो ऐसा हो सकता है कि कोडिंग की संख्या 200 लाइन का हो और vue.js में कोड करेंगे तो यहाँ कोडिंग की संख्या 50 लाइन्स का हो। ओके, और जावास्क्रिप्ट से ज़्यादा प्रोफेशनल vue.js में कोडिंग लिखने का तरीका होगा, क्योंकि अगर हम किसी लाइब्रेरी का इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब हमें कंप्लीट रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करके राइट करना पड़ता है। इसीलिए जावास्क्रिप्ट से जब भी हम कोई काम करते हैं तो वो उतना प्रोफेशनल नहीं हो सकता है जितना प्रोफेशनल उसके लाइब्रेरी में काम करके आप कर सकते हो, क्योंकि लाइब्रेरी वो लोग बनाते हैं जो ऑलरेडी एक्सपर्ट्स होते हैं। लेकिन अगर आप जावास्क्रिप्ट जैसी लैंग्वेज में काम करोगे तो प्रोफेशनली आप कोड राइट कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम एक्सपीरियंस आपके पास चाहिए। एक्सपेक्ट कीजिए फाइव इयर्स का अगर एक्सपीरियंस है तो अच्छी तरह से प्रोफेशनली आप जावास्क्रिप्ट में कोड को राइट कर पाओगे। लेकिन एक्सपीरियंस कम है फिर भी प्रोफेशनली कोड राइट करना चाहते हैं, जहाँ मेमोरी का कंजप्शन कम से कम हो, जहाँ यूआई लोड होने में कम से कम टाइम लगे, उस केस में हम जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरीज़ को पढ़ेंगे, जैसे कि vue.js, Angular JS या React JS। ओके, इतना फंडामेंटल काफ़ी है vue.js की कोडिंग को शुरू करने के लिए। गूगल पे ज़रा सर्च कर लीजिए vue.js और vue.js.org वाला जो लिंक दिखे आप उस पर क्लिक करो। इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए vue.js का वर्जन आपको दिखा, लेटेस्ट वर्जन है थ्री, लेकिन टू जब तक आपको थोड़ा बहुत नहीं आएगा तब तक थ्री समझ में नहीं आएगा, इसीलिए कोडिंग की शुरुआत टू से करेंगे और बीच में कुछ वीडियोज़ के बाद हम थ्री पे मूव कर जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे टू पॉइंट एक्स को सेलेक्टेड रखिए, नीचे आएंगे तो इंस्टॉलेशन का बटन दिखेगा, आप उस पर क्लिक करो। आपको इस तरह से CDN लिखा हुआ दिखेगा। जो पहला CDN आपको ऐसे दिखे उसको कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद डेस्कटॉप पे किसी भी नाम से फाइल क्रिएट कर लीजिए। जैसे मैंने web dot H T M L के नाम से फाइल क्रिएट किया, इसमें HTML के बेसिक स्ट्रक्चर को राइट कर दीजिए और जो स्क्रिप्ट का कोड हमने कॉपी किया उसे यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। अब आप इस पेज में vue.js की कोडिंग को कर पाओगे। तो इसे कहा जाएगा CDN। CDN वैसे URL को कहा जाता है जो किसी लाइब्रेरी के कोड को आपके पेज में इंसर्ट करे। तो कभी भी कोई URL जब किसी पर्टिकुलर लाइब्रेरी का कोड आपके पेज में इंसर्ट करे तो वैसे URL को कहेंगे CDN। ओके, अब जैसे आप नॉर्मली कोड करते थे जावास्क्रिप्ट के शब्दों में, वैसे ही आप यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे।
Vue.js में काम की शुरुआत करने के लिए न्यू कीवर्ड के माध्यम से व्यू इंस्टेंस को ऐसे कॉल करेंगे। देख लीजिए व्यू का स्पेलिंग वी यू ई और वी कैपिटल होगा। अब मैंने यहाँ पे ऐसा क्यों कहा कि व्यू इंस्टेंस को कॉल करेंगे, यानी कि व्यू को मैं इंस्टेंस क्यों कह रहा हूँ यहाँ पे, ज़रा इसको समझिए। जैसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के शब्दों में अगर कोई क्लास ऐसे बना हुआ है, ओके, जैसे देखिए यहाँ व्यू के नाम से क्लास क्रिएटेड है। अगर इस क्लास के कोड को, जैसे यहाँ पे ये कोड रिटर्न है, मुझे ये कोड एग्जीक्यूट करना है तो सबसे पहले मुझे इस क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा। तो जब भी किसी क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो न्यू कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं और जो भी क्लास होता है उसका नाम देकर पैरेंथेसिस का चित्र ऐसे देते हैं। तो जब आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो क्लास का तो आप कहते हो कि आप इंस्टेंस को कॉल कर रहे हो, या आप ऐसे बोलो कि आपने ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया। तो या तो आप ऐसे पढ़ोगे इसको कि हमने व्यू इंस्टेंस को कॉल किया, या आप ऐसे कहो कि हमने व्यू ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया। क्योंकि जब तक आप व्यू ऑब्जेक्ट को क्रिएट नहीं करोगे तब तक ये जो क्लास इस तरह से बना हुआ होगा इंटरनली vue.js के अंदर, इसके अंदर का कोड एग्जीक्यूट नहीं करेगा। और जब तक इसके अंदर का कोड एग्जीक्यूट नहीं करेगा तब तक आप यहाँ पे कोई काम नहीं कर सकते हो। ओके, तो व्यू नाम का क्लास कहाँ बना होगा, vue.js के अंदर। और इसी क्लास के कोड को एग्जीक्यूट करने के लिए हमने यहाँ पे व्यू इंस्टेंस को कॉल किया या हमने व्यू ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया। अब थोड़ा सा जावास्क्रिप्ट के शब्दों में कुछ कॉमन से चीज़ को समझिए। अगर किसी पर्टिकुलर डेटा को बहुत जगह यूज़ करना है तो आप क्या करते हो जावास्क्रिप्ट में, आप वायर कीवर्ड के नाम से ऐसे वेरिएबल क्रिएट करते हो। इसका मतलब ये हो गया अब हम x का जितना बार इस्तेमाल करेंगे उतना बार ऑटोमेटिक सौरभ आ जाएगा। ओके, सेम उसी प्रकार से व्यू के अंदर मान लीजिए कोई एक ऐसा डेटा है जिसका उपयोग आप कई जगह पे करना चाहते हो तो उस डेटा को एक प्रॉपर्टी में असाइन कर देंगे और उस प्रॉपर्टी को एक्सेस करेंगे तो ऑटोमेटिक वो डेटा उपयोग में आएगा। ओके, तो यहाँ देखिए व्यू के अंदर ऑब्जेक्ट के फॉर्म को शुरू करेंगे। तो ऑब्जेक्ट के फॉर्म को शुरू करने के लिए कर्ली ब्रैकेट को शुरू करके ऐसे बंद कीजिए। इसमें डेटा प्रॉपर्टी का ऐसे इस्तेमाल करेंगे और इसी डेटा प्रॉपर्टी के अंदर आप उन सभी प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिक्लेयर करोगे जिसका डेटा आप कई जगह पे उपयोग करना चाहते हो। याद रखिए ये ऑब्जेक्ट का फॉर्म है और ऑब्जेक्ट के फॉर्म में जब भी प्रॉपर्टी की शुरुआत करेंगे तो उसे कॉमा से सेपरेट करेंगे। अब यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे नेम नाम का प्रॉपर्टी क्रिएट किया और इसमें सौरभ स्टोर करता हूँ। यहाँ अगला प्रॉपर्टी क्रिएट करता हूँ क्लास के नाम से और इसमें स्टोर कर देता हूँ फोर। फिर अगला प्रॉपर्टी क्रिएट करता हूँ रोल के नाम से और इसमें स्टोर कर देता हूँ सिक्स।
तो इसका सिंपल सा मतलब ये है कि अगर आपको Saurav एक्सेस करना है तो नेम प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे, फोर एक्सेस करना है तो क्लास प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे, और अगर सिक्स एक्सेस करना है तो रोल प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। कहाँ इस्तेमाल करना है ज़रा ये सोचिए। मान लीजिए ये पैराग्राफ है, मुझे इसके अंदर इस्तेमाल करना है नेम प्रॉपर्टी का, तो गौर से देखिए ये जो पैराग्राफ होगा इसके अंदर डबल कर्ली ब्रैकेट को शुरू करके बंद करेंगे और इसके बीच में आप नेम प्रॉपर्टी को ऐसे असाइन कर दोगे तो नेम में जो भी आपका असाइंड होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे पी एलिमेंट के अंदर प्रिंट हो जाएगा। ओके, लेकिन याद रखिए जब भी व्यू के प्रॉपर्टी को एक्सेस करना होगा आपको यहाँ डिफाइन करना होगा कि कौन से एलिमेंट के अंदर एक्सेस होगा। जैसे पी एलिमेंट के अंदर प्रॉपर्टी एक्सेस करना है तो आपको यहाँ डिफाइन करना होगा एलिमेंट के माध्यम से कि आपको पी एलिमेंट के अंदर आपको प्रॉपर्टी को एक्सेस करना है। तो ये जो पी एलिमेंट है आप इसमें क्लास एट्रीब्यूट या आईडी एट्रीब्यूट को सेट करो। मैंने इसमें क्लास का वैल्यू डिफाइन कर दिया डेमो, और यहाँ ई एल प्रॉपर्टी में ऐसे डिफाइन कर दीजिए डॉट डेमो, क्योंकि पी एलिमेंट में जो डेमो है वो क्लास का वैल्यू है और क्लास के वैल्यू का डॉट पहचान होता है, इसीलिए हमने डॉट दिया। अगर यहाँ क्लास की जगह आईडी एट्रीब्यूट होता तो यहाँ डॉट की जगह हम हैश का सिंबल देते। ओके, तो कहने का मतलब है कि अब इनमें से कोई भी प्रॉपर्टी जैसे कि नेम, क्लास, रोल, इन तीनों का उपयोग करना है तो वो कहाँ हो पाएगा, इसी पी एलिमेंट के अंदर, क्योंकि हमने ई एल प्रॉपर्टी के अंदर क्या असाइन किया, इस पी एलिमेंट के आईडी एट्रीब्यूट का वैल्यू। ओके, तो ई एल का मतलब हो गया एलिमेंट। ज़रा इसको ब्राउज़र में रन करके इसके टेस्टिंग कीजिए। देखिए गौर से, नेम प्रॉपर्टी में जो भी असाइंड था वो प्रिंट हो गया। सपोज कीजिए ये क्लास प्रॉपर्टी का डेटा चाहिए तो यहाँ क्या राइट करेंगे, क्लास। सेव करके ज़रा रन कीजिए। ज़रा देखिए रिजल्ट के रूप में प्रिंट नहीं हुआ। हो सकता है क्लास के नाम से प्रॉपर्टी रेस्ट्रिक्टेड हो, इसीलिए आप कुछ और नाम दे दो। जैसे मैंने यहाँ नाम चेंज कर दिया माई क्लास, और फिर यहाँ इस्तेमाल कर लेता हूँ माई क्लास प्रॉपर्टी का। ज़रा टेस्टिंग कीजिए वापस, देखिए फोर आ गया। तो जब भी किसी प्रॉपर्टी को आप एक्सेस करने में असमर्थ हो, आप समझ जाओ कि वो रेस्ट्रिक्टेड है, आप उस नाम से प्रॉपर्टी क्रिएट नहीं कर सकते हो। वैसे ही रोल का डेटा एक्सेस करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे रोल प्रॉपर्टी को एक्सेस करेंगे। रन करके ज़रा टेस्टिंग कीजिए, देखिए रिजल्ट आ गया। तो इसको रिवाइज़ कीजिए, सही से रिवाइज़ करेंगे तो ही अगला वीडियो समझ में आएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए, वेबसाइट पर विजिट कीजिए, हमारी सेल्स टीम को कॉल कीजिए ताकि वो हमारे ऑनलाइन क्लासेस के बारे में सारी जानकारी आपको दे सके। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।